दोस्तों, आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सबसे पहले मैं आपको आवेदन करके बताने वाला हूँ, रेलवे में बम्पर भर्ती आ चुकी है तो उसका आपको आवेदन करके बताऊंगा। उसके बाद में ही आपको दोस्तों यहाँ पे पूरी डिटेल देने वाला हूँ वैकेंसी के बारे में। ऑफिशियल नोटिफिकेशन और अप्लाई करने का लिंक आपको दोनों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, अप्लाई जरूर कीजिएगा। पूरा प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ। सीधी भर्ती आपकी रहने वाले ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी पैकेज आपका तीस हजार तक पर मंथ रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये रेलवे की जो वैकेंसी रहने वाली है काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। सैलरी पैकेज, परमानेंट जॉब आपकी रहेगी। अप्लाई कैसे करना है पूरा डिटेल में वैकेंसी के बारे में जानने के लिए आपको वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखना पड़ेगा। अब दोस्तों यहाँ पे बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों रेलवे रिक्रूटमेंट सेल की तरफ से आपकी जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट के पदों पे वैकेंसी रिलीज हो चुकी है। आपको न्यू रजिस्ट्रेशन के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे आपके पास मेन पोर्टल ओपन हो जाएगा। इसमें दोस्तों आप पूरा यहाँ पे डिटेल में भर सकते हो। वैकेंसी के बारे में पूरी अपडेट जानने के लिए आपको नोटिफिकेशन भी बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों आपका यहाँ पे कैंडिडेट का नाम आ जाएगा, फादर्स नेम आ जाएगा। इसके बाद में आपको जेंडर सेलेक्ट करना पड़ेगा, कम्युनिटी आप कौन सी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, ओबीसी से तो ओबीसी, ईडब्ल्यूएस से तो ईडब्ल्यूएस, लेकिन आपको यहाँ पे फॉर्म का सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। डेट ऑफ बर्थ आपको डालनी पड़ेगी। इसके अलावा दोस्तों आपका मोबाइल नंबर, वैलिड ईमेल आपको डालने डालने के बाद में आपको रजिस्ट्रेशन के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। दोस्तों इसके बाद में आपका यहाँ पे प्राइमरी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। आपका जो यहाँ पे ओटीपी या फिर आईडी पासवर्ड जनरेट होकर आएगा, उससे आपको वापस लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के बाद में आपको यहाँ पे सेकंड स्टेज कंप्लीट करनी पड़ेगी, जिसमें आपका एड्रेस, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, बाकी के अदर डिटेल फिल करके आपको फीस का पेमेंट करना पड़ेगा। अब आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए वैकेंसी के बारे में सारी अपडेट बता देता हूं। दोस्तों रेलवे की तरफ से आपके यहाँ पे ऑफिशियल वैकेंसी रिलीज हो चुकी है। आरआरसी प्रयागराज की आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना पड़ेगा। जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट के पदों पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। ओपन आपके हो चुके हैं आठ अप्रैल से अट्ठारह अप्रैल आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। दोस्तों वैकेंसी के लिए आपकी वेबसाइट मैंने दे दी है, प्रोवाइड करवा दी है। इसके अलावा आपकी एप्लीकेशन भरने की जो फॉर्म फिल की एप्लीकेशन फीस रहेगी सौ रुपये मात्र आपकी रहने वाली है। इसके अलावा दोस्तों आपके यहाँ पे Z class, Y class, X class तीन आपकी रहने वाले, जिसमें जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट सिविल के पदों पर आपकी वैकेंसी निकली है। पच्चीस हजार, सत्ताईस हजार और तीस हजार रुपये आपका पर मंथ सैलरी बता रखी है। इसके बाद में दोस्तों वैकेंसी के बारे में पूरी अपडेट अगर आपको जाननी है तो आपको लिंक मिल जाएगा, नोटिफिकेशन पैनल से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अप्लाई करने का लिंक और यहाँ पे दोनों ही लिंक मिल जाएंगे। दोस्तों डायरेक्ट भर्ती आपकी रहने वाली है। मिनिमम 18 साल का एज लिमिट का क्राइटेरिया रखा गया है और मैक्सिमम 33 साल का। इसके अलावा एज रिलैक्सेशन भी आपको दिया जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। यहाँ पे बीटेक क्वालिफिकेशन मांगी गई, डिप्लोमा कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन साथ में दोस्तों यहाँ पे गेट क्वालिफाई कैंडिडेट को पहले प्रेफरेंस दी जाएगी। तो पूरा डिटेल में एक बार नोटिफिकेशन को रीड कर लीजिएगा। अगर आप एलिजिबल होते हैं तो आवेदन जरूर कीजिएगा। काफी अच्छी वैकेंसी निकल चुकी है जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट की, आवेदन जरूर कीजिएगा। अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।